बिस्मिल्लाई रख्माने रही मेरा नाम शिर्बानु नक्वी है और मैं एस्पी डिफेंस के तौर पे अपने फराइज इंजाम दे रहे हैं आज एक बहुत अन्फॉर्चनेट इंसिडेंट लोहॉर में हुआ हमने देखा कि एक law and order situation के रियेट हो गई misinformation की वज़से आज हम डिफेंस भी के थाने में मौझूद है और यहां ही हमारा anti-harrassment cell भी मौझूद है इदर गुफटगू करने का primary मकसद ये था कि हम लोगों को ये apprise कर सकें कि हम as a police force, हम as female police officers, crimes against women and children और सारी wonderful community के लोगों के against to crimes हैं उन्हें बहुत seriously लेते हैं आज हमारे पास वो दो अजीम चक्सियात मौझूद हैं जो इस issue के बारे में बात करेंगी जो सिर्फ और सिर्फ propaganda और misinformation से start हुआ मेरे साथ उनके वालत साब और चचा खड़ें हैं आएं सुनते हैं उनके emotions उन्ही की जुबान से के उनको कैसा लगता है जब propaganda की basis के उपर इस तरह के हलात पैदा कर दिये जाएं सर्थ उस्zneim अ생 compliments है अज जो लाहूर कालेज में जो वाकिया हुआ है उसके लिए सोल मेडिया पर काफी वीडियो ली लिया है उसमें यह प्रोपो करना किया जा रहा है के मतलब हमारी बच्ची का नाम लिया जा रहा है इसमें तो इसमें यह है कि इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि हमारे बची घर पे एक इंसिडेंट ब्लॉक हुआ है कि पाउंस लिप होने के वाशी हो गिरी है तो उनको बैगपॉन पे छोड़ लगी है जिसकी वज़ा से वो आईस्यू में गी है लेकिन मेडिकली रिपोर्ट्स वगारा सारी चीज़ें में इनको देदी है उसके लिए फिर यह है कि मकमल तोर पे वो साथ दिन एडमेट रही है आपको कैसा लगता है जब किसी भी बैटी के बारे में इस तरह की गुफदगू की जाती और बिला वज़े की अफ़वाई पहलाई जाती है बस यह है कि जिनकी बैटीयां हैं वो कमसकम यह पेन को ना फिल कर सकते हैं कि मिन बयाज चीजुआ है कि हमें अगभाई बची अपने वीडियो का नाम इसमें लिए घा रहा है हाला कि बच्शी हमारे घर पे है किसी किसम को ऐसा नहीं होगा है कि अपक यह है कि जो गलत वाय फिला रहे हैं प्रोपागंडर करें उस पर हमें उस चीज़ पर है कि कम असकम उनकी भी माईं बेनें करते हैं हम आप से रिक्वेस्ट करते हैं जिस तरह सर ने जिकर किया कि सबके घरों में बेटियां हैं, माईं हैं और बेनें हमारी आपसे बर्ख्वास्त है कि किसी भी किसम की misinformation में घर वालों को malign ना करें थोड़ी देर के लिए जरूर सोचें कि इनके उपर क्या भीटती होगी जब इनकी बेटी का बार बार नाम लिया जा रहा होगा ऐसे incident के साथ Please एसास करें इनका एसास करें मुल्की situation का एसास करें इस चीज़ का कि यह जो crime है वो बहुत grave है अगर यह चीज़ हो जाए किसी भी बेटी किसी भी माँ किसी भी बेहन या किसी भी बच्चे के साथ तो पुलीस सबसे पहले अपनी मुदायत में F.I.R. देगी लेकिन उसके लिए credible information होना जरूरी है उसके लिए victim का present होना जरूरी है उसके लिए mere propaganda और misinformation के उपर एक law and order situation create नहीं की जा सकती आपका बहुत शुक्रिया झाल